मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में ऑपरेशन लोटस चलाने के बाद नाकाम कोशिश राजस्थान में भी की गई, लेकिन अब रुख किया ऑपरेशन लोटस के लिए झारखंड का। पिछले एक हफ्ते से झारखंड के मुख्यमंत्री सोरेन और उसके साथ ही बीजेपी के लीडर के जरिए, जो वहां के लोकल लीडर्स हैं, उनके जरिए इस तरह के बयानात आ रहे थे कि हमारे संपर्क में कुछ लोग हैं। इसी तरह का बयान मिथुन दा का भी कुछ दिनों पहले आया पश्चिमी बंगाल को लेकर कि 21 विधायक उनके संपर्क में हैं, वो पार्टी छोड़ना चाहते हैं, ममता सरकार भी खतरे में आ सकती है। लेकिन कहीं ना कहीं झारखंड में, चाहे वो पश्चिमी बंगाल की पुलिस की बात करें या Mamta Banerjee के राज्य की बात करें, कहीं ना कहीं जो है धोखा मिला है बीजेपी को और मुंह की खानी पड़ी है। जिस तरह से कल Congress के तीन विधायकों को हावड़ा में गिरफ्तार किया गया, Mamta Banerjee के प्रदेश में गिरफ्तार किया गया और उनके पास से कैश बरामद किया। उसके बाद एक बार फिर से बहस शुरू हो गई कि क्या अब झारखंड में ऑपरेशन लोटस जो करना चाहते हैं, हालांकि Congress ने उसको ऑपरेशन कीचड़ से जो है ताबीर किया और ये कहा कि ये ऑपरेशन लोटस नहीं, ये ऑपरेशन कीचड़ है और लोकतंत्र को पूरी तरह से ख़त्म किया जा रहा है। एक एक करके तमाम उन राज्यों पर कब्जा किया जा रहा है जहां पर विपक्ष की सरकारें हैं, चाहे वो Congress की सरकार हो या फिर वो महाराष्ट्र में जिस तरह से साझा सरकार चल रही थी महाआघाड़ी की। इसी तरह से झारखंड में भी Congress के साथ जिस तरह से सरकार चल रही है सोरेन की, उस पर भी हाथ डालने की कोशिश की, लेकिन उसमें नाकामी हाथ लगी। पश्चिमी बंगाल के हावड़ा में कैश कांड के बाद झारखंड Congress के तीन विधायक को गिरफ्तार कर लिया गया। विधायकों के साथ गाड़ी के ड्राइवर और एक और सहयोगी को भी गिरफ्तार किया गया है। वहीं Congress पार्टी ने भी उन पर कार्रवाई की है। विधायक इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और अमन विक्सल कोंगाड़ी को पार्टी ने तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। उनके खिलाफ रांची के अरगोड़ा थाने में प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है। Congress के बेरमो विधायक अनूप सिंह उर्फ जयमंडल सिंह रविवार को दिन में करीब साढ़े ग्यारह बजे प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के साथ अरगोड़ा थाने में शिकायत दर्ज कराने पहुंचे और वहां पर बाकायदा एक तहरीर देकर के एफआईआर दर्ज कराई गई। Congress प्रभारी अविनाश पांडे ने नई दिल्ली में कहा कि जो भी Congress विधायक दल या गठबंधन सरकार को कमजोर करने में जुटे हैं, पार्टी उन पर नजर बनाए हुए है। जो इस तरह की घटना में शामिल नहीं है, पार्टी उनका सम्मान करती है। उन्होंने कहा है कि अभी झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार को कोई खतरा नहीं है, गठबंधन सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी। अविनाश पांडे ने कहा है कि पिछले तीन दिनों में रांची में ही थे, उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि कौन इस तरह की गतिविधियों में लिप्त थे। जो कैश के साथ पकड़ाए हैं उनके बारे में पहले से ही पार्टी को जानकारी थी। ये भी पता था कि ये लोग अन्य विधायकों को भ्रमित करने या डराने धमकाने के प्रयास या लालच देने में भी जुटे हुए हैं। कहीं ना कहीं रंगे हाथों ये पकड़े गए हैं। पहले एक बाइट सुनाना चाहूँगा मैं इस पूरे मामले पर कि जिस तरह से इस पूरे मामले को लेकर के Congress के प्रवक्ता ने ये कहा है कि ये ऑपरेशन कीचड़ है, ऑपरेशन लोटस नहीं।
इसको ना ऑपरेशन लोटस कहना बंद कर दीजिए, ये ऑपरेशन कीचड़ है, ये कमल नहीं है। तो इसका नाम आज संडे को बदल दीजिए, आप मीडिया में इसका नाम ऑपरेशन कीचड़ बोला कीजिए, क्योंकि यह काम एजेंसीज का नहीं है कि सर, सत्तारूढ़ दल की सहायता करके चुनी हुई सरकारों को अस्थिर करना। यह काम कभी किसी एजेंसी ने पहले नहीं किया और पिछले सात साल में, आठ साल में लगातार एजेंसीज खबरों में अगर बनी रही तो इसी तरह के कामों की वजह से बनी रही।
तो देखा आपने पवन खेड़ा इस पूरे मामले पर जिस तरह की बाइट दे रहे हैं, जिस तरह का बयान दे रहे हैं, इसको पूरे मामले को लेकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके साथ ही बीजेपी के ऊपर यह आरोप लगाया गया है कि 100-100 करोड़ रुपए में एक एक एमएलए को खरीदा जा रहा है। उसके साथ ही ये भी आरोप लगाए गए हैं कि तमाम लोगों को ईडी के जरिए भी धमकाया जा रहा है, यानी ईडी की तलवार भी तमाम लोगों के, तमाम एमएलए के ऊपर, चाहे वो Congress के हों या और किसी पार्टी के हों, उनको भी डराने की कोशिश की जा रही है। जिस तरह से महाराष्ट्र में भी ये बात सामने आई थी कि एक एक एमएलए 50-50 करोड़ में बिका है और तमाम एमएलए को ईडी की तरफ से फोन आ रहे हैं कि आप समर्थन वापस लो, नहीं तो आपके घर पर ईडी की रेड कर दी जाएगी। जाहिर सी बात है, तमाम करप्ट हैं, कुछ ना कुछ घाल मेल किया हुआ है जिसकी वजह से डरे रहते हैं और ईडी एक ऐसा हथियार है जिसका इस्तेमाल Congress के खिलाफ जिस तरह से किया जा रहा है और, और विपक्ष के खिलाफ जिस तरह से किया जा रहा है बीजेपी के जरिए, और बार बार उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं। और ईडी पहले जिस तरह से सीबीआई होती थी, जिसको तोता खुद कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के एक जज के जरिए कहा गया था, लेकिन सरकारी तोता कहा गया था, लेकिन अब उसकी विश्वसनीयता ख़त्म होती चली जा रही है। उसकी धार कमज़ोर होने के बाद ईडी को धार को मजबूत किया गया है और ईडी को जिस तरह से उसका बायलॉज है जो बनाया गया है, उसमें जिस तरह की चीज़ें रखी गई हैं, तो उसका इस्तेमाल बेहतर तरीके से बीजेपी कर रही है, उसका इस्तेमाल बेहतर तरीके से नरेंद्र मोदी और अमित शाह कर रहे हैं और अपने विरोधियों के खिलाफ पूरी तरह से इसका इस्तेमाल। आपने देखा संजय राउत को जिस तरह से 16 घंटे पूछताछ की गई उनसे, 16 घंटे पूछताछ के बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया और उसके साथ ही अभी थोड़ी देर पहले एक और महिला के जरिए एक कंप्लेंट दर्ज कराई गई है। तो तकरीबन उसी तरह का माहौल संजय राउत के खिलाफ अब खड़ा हो गया है, जिस तरह का माहौल महाराष्ट्र में बीजेपी लीडरों के खिलाफ खड़ा हुआ था, जिस तरह से हनुमान चालीसा को लेकर उनकी एक सांसद और उसके साथ ही उनके पति के खिलाफ जिस तरह से उनको गिरफ्तार किया गया था, कई दिन तक उनको जेल में रखा गया था और जिस तरह के आरोप प्रत्यारोप चलते रहे थे, तो कहीं ना कहीं अब इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल पुलिस का, प्रशासन का, ईडी का अब वहाँ पर किया जा रहा है शिवसेना के नेताओं के खिलाफ, किया जा रहा है एनसीपी के नेताओं के खिलाफ, किया जा रहा है Congress के नेताओं के खिलाफ। तो जाहिर सी बात है, अभी तो ऐसा लग रहा है बज़ाहिर कि ये ऑपरेशन पूरी तरह से फ्लॉप हो गया है बीजेपी का, लेकिन Bharatiya jhanta Party जिस तरह से ईडी का इस्तेमाल कर रही है, जिस तरह से उसको एक टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है ख़तरा अभी टला नहीं है, ख़तरा अभी भी झारखंड सरकार पर मंडरा रहा है। और लोग ये कह रहे हैं कि झारखंड के बाद बंगाल की बारी है, ये इस तरह की चीज़ें कही जा रही हैं। और आज जिस तरह से जेपी नड्डा ने एक बयान दिया है पब्लिक में, एक अपनी स्पीच में उन्होंने कहा है कि हम Congress मुक्त भारत तो हम बना चुके हैं, अब विपक्ष मुक्त भारत बनाने की ओर हम चल रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि कुछ ही सालों के अंदर विपक्ष मुक्त हो जाएगा और उसके साथ ही पूरा देश और उसके साथ ही सिर्फ एक ही पार्टी बचेगी और वो होगी Bharatiya jhanta Party बीजेपी। जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जिस तरह की बीजेपी के नेताओं के ज़रिए भी ये बात कही गई है, कई नेताओं के कई जो है मंत्रियों के ज़रिए, तीन मंत्रियों का मैंने एक पैकेज आपको बना करके बताया था कि किस तरह से वो ये कह रहे हैं कि जब तक विपक्ष मजबूत नहीं होगा लोकतंत्र मजबूत नहीं हो सकता और उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। लेकिन बीजेपी उसी ओर चल पड़ी है और एक एक करके जहां पर भी सरकारें बन रही हैं उनको गिराने की कवायद चल रही है। और अपनी सरकार, क्योंकि बीजेपी सिर्फ ये चाहती है कि वो सत्ता में रहे, चाहे किसी भी तरह से, उसके लिए चाहे पैसे का इस्तेमाल करना पड़े, चाहे धमकी देनी पड़े, चाहे ईडी का, चाहे सीबीआई का, किसी भी एजेंसी का इस्तेमाल करना पड़े, किसी को जेल में डालना पड़े, किसी को ज़िंदगी बर्बाद करनी पड़े, लेकिन सत्ता में बना रहना है। और सत्ता में अगर हैं तो फिर जो हिंदू राष्ट्र का एक सपना है बीजेपी, आरएसएस और संघ का, उसको पूरा किया जा सकता है। शुक्रिया आपको। हमारी कोशिश कैसे लगी जरूर बताएं। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, उसके साथ फॉलो भी करें।